यस प्यारे बच्चों, तो आज हम लोग बात करेंगे very important numericals capacitor. Capacitor, capacitor के numericals की बात होगी आज। तो कैपेसिटर में आपने देखा कि जैसे रेजिस्टेंस में आपने मालूम था कि अगर ये वायर में थ्री रेजिस्टेंस हैं R one, R two, R three, तो इनका कॉम्बिनेशन क्या होता है सीरीज में, R S R one plus R two plus R three. अगर ये वायर पैरेलली अटैच हो तब आपने पढ़ा था कि इनका जो नेट रेजिस्टेंस होता है पैरेलल में रेजिस्टेंस का, वो होता है one upon R P equal to one upon R one, one upon R two plus one upon R three. Okay, तो ये आपने क्लास टेंथ में देखा कि series and parallel net resistance is R S this and R P this. But in capacitor में क्या होता है कि अगर कैपेसिटर थ्री कैपेसिटर आपके हैं और इसको हमने प्लस क्यू चार्ज दिया और ये अटैच है अर्थ से, इसकी कैपेसिटेंस सी वन है, इसकी सी टू है, इसकी सी थ्री है, तो यहाँ पर सीरीज में उल्टा होता है। सी एस ये होगा one upon C one, one upon C two, one upon C three. अगर three capacitor are in parallel, वो पैरेलल अटैच हैं, तो आप देखेंगे कि ये अगर C one, C two, C three, तो फाइनल सी इक्वल टू होता है C one plus C two plus C three. यानी कि एक दिमाग में आप ये डाल लेंगे कि जस्ट रिवर्स फॉर्मूले हो जाते हैं कैपेसिटर के रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग। तो हम इन फॉर्मूलों को लगाकर कैपेसिटर के numericals लगाएंगे कि कैसे हम निकालेंगे net capacitance of large number of capacitor are add in series and parallels. Okay, ये नोट करें, इसके बाद हम लोग करते हैं numericals में। नोटेड, तो नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। <clears throat> अब देखें, जैसे क्वेश्चंस आपको दिया है कि ये थ्री कैपेसिटर हैं, ये आपका है three microfarad, three microfarad, three microfarad, you get net between A and B. तो simple, they are C one, C two, C three are in series. तो सीरीज फॉर्मूला होता है one upon three plus one upon three plus one upon three, that is three upon three one, तो वन अपॉन सी एस, तो सी एस क्या आ गया वन माइक्रोफैरेड। तो आपने एक चीज़ नोट करा कि सीरीज में हमें हमेशा मिनिमम वैल्यू आएगी। When we have need minimum capacitance then we have add all capacitor in a series. लेकिन अगर ये पैरेलल में लगे होते हैं तब क्या होता, C one, C two, C three, value वही ईच है, three microfarad, three microfarad, three microfarad. तो पैरेलल में जब होता है तो पैरेलल में आपको फॉर्मूला पता है कि सी पी क्या होता है, C one plus C two plus C three, that is three microfarad, three microfarad, three microfarad, और ये आपका हो गया nine microfarad, that is the net. यानी कि इसमें वैल्यू आपको मैक्सिमम मिलती है और यहाँ मिलती है मिनिमम। जब आपको मैक्सिमम चाहिए कैपेसिटेंस तो all capacitor add in a parallel. Okay, अब बड़े न्यूमेरिकल कैसे आएंगे वो देखते हैं। नोटेड। अब आप देखें कि क्वेश्चन ये आया, three microfarad, three microfarad, three microfarad, two microfarad, two microfarad, one microfarad. हमें नेट निकालना है बिटवीन ए एंड बी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर देखेंगे तो ये सीरीज में हम इनको सॉल्व करेंगे, पहले स्टेप टू स्टेप चलेंगे। उसके बाद अंदर एक ब्लॉक ये है, इन्हें सॉल्व करेंगे। अगर हम इनकी बात करें सी वन तो सीरीज में है और सीरीज में सी वन क्या आता है, one upon one upon one upon C one C two C three according, तो ये जाएगा थ्री बाई थ्री।
यानी सी वन कितना आ गया, वन माइक्रोफैरेड। ओके, इसके बाद इस ब्लॉक के बाद हम बेटा ये ब्लॉक सॉल्व करेंगे सी टू, तो ये भी आपके पैरेलल सीरीज में है, तो फॉर्मूला बनेगा one upon C two, one upon two plus one upon two, two upon two cut गया, तो सी टू भी आपका आ गया वन माइक्रोफैरेड। तो ये फिगर नाउ अब ये ऐसा बन गया कि एक फाइनल नीचे है, इसके ऊपर एक फाइनल है और इसके एक ऊपर फाइनल है। That is the becomes figure. ये भी वन माइक्रोफैरेड है, ये भी वन माइक्रोफैरेड है और ये भी वन माइक्रोफैरेड है। अब ये हम इनको पैरेलल में सॉल्व कर लेंगे, तो सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, one microfarad, one microfarad plus one microfarad, that is the three microfarad. Okay, तो ऐसे हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस को। पहले अंदर जो सीरीज में है उनको एक साथ कर लो, लास्ट में पैरेलल कर लो। ओके, जैसे कि अगर क्वेश्चन ये होता और हमें ए बी निकालना है और सब तुम्हें दिए हैं three microfarad, three microfarad, three microfarad, three microfarad, three microfarad, three microfarad, three microfarad. तो सबसे पहले इन ब्रांचेस में हम इनको सॉल्व करेंगे। ये, ये आपका सीरीज बन जाएगा और एक नीचे ये सीरीज बन रही है, ये सी वन, ये सी टू। तो सी वन सीरीज में वन अपॉन सी वन क्या आ जाएगा, one upon three, one upon three, one upon three, three upon three, cut गया वन, तो सी वन आ गया one microfarad. Similarly one upon C two, इसको भी देख लें तो one upon three, one upon three, one upon three, three upon three, cut के आ गया वन, तो सी टू क्या आ गया वन माइक्रोफैरेड। फाइनल एक ऊपर है और एक नीचे है, और ये है वन माइक्रोफैरेड, ये है वन माइक्रोफैरेड, और ये किसमें है, पैरेलल में है, तो सी क्या हो गया one plus one that is two microfarad. तो ये था कैपेसिटेंस को सॉल्व करने का तरीका कि फर्स्ट हम सीरीज पैरेलल देख लेंगे और उसके अकॉर्डिंग उसको सॉल्व कर देंगे। ओके, नोट कर लीजिए। अब इसी में बच्चों आपने व्हीट स्टोन ब्रिज पढ़ा था कि जब व्हीट स्टोन ब्रिज में क्या होता है, एक पैरेललोग्राम में अगर टू एडजेसेंट साइड का रेशियो रेजिस्टेंस का एंड अदर साइड के रेशियो के इक्वल होता है, तब डायगोनल में नो करंट फ्लो होती है। तो ये कंडीशन यहाँ पर भी लागू होती है कि अगर कभी तुम्हें कोई डायगोनल की तरह बना हो, मतलब एक पैरेललोग्राम की शेप में तुम्हें कैपेसिटर दिए हों और आपको ए बी के बीच निकालना है, तो इसमें वही फॉर्मूला होता है कि अगर कभी भी capacitor P Q R S का रेशियो इक्वल आ जाए P Q upon R S, तो उस केस में डायगोनल को हम नेग्लेक्ट कर देंगे, इसको निकाल के फेंक देंगे। इस केस में जब ये वेरीफाइड हो जाएगा, इसको हम निकाल के फेंक देंगे, तो फिगर बिकम्स ये हो जाएगा, मतलब पतंग का कन्ना हटेगा तो कॉन्सेप्ट है ये चॉकलेट बन जाएगा, ये चॉकलेट बन जाएगा। इसके बाद हम इनको सीरीज में ऐड करेंगे, इनको सीरीज में ऐड करेंगे, ये टॉफ़ी बन जाएगी और फाइनल टॉफ़ी पैरेलल हो जाएगी और final you will get result, तुम्हें एक रिजल्ट मिल जाएगा। ये एक जनरल कॉन्सेप्ट है। फॉर एग्जाम्पल अगर ये सब थ्री माइक्रो मान लेते हैं, थ्री माइक्रोफैरेड है, ये भी आपका थ्री माइक्रोफैरेड है, ये भी थ्री माइक्रोफैरेड है, ये भी थ्री माइक्रोफैरेड है और ये आपका फाइव माइक्रोफैरेड है। तो फर्स्ट हमने अप्लाइड किया P upon Q equal to R upon S, तो हमने देखा कि three upon three equal to three upon three, one equal to one हो गया। So diagonal can be neglected, diagonal can be neglected. तो व्हीटस्टोन ब्रिज बन गया। तो जब इसको हम नेग्लेक्ट करेंगे तो ऊपर के ये three microfarad, three microfarad, three microfarad, three microfarad, तो इनको सॉल्व करने पर जब इनका आप सॉल्व करेंगे सीरीज में तो वन अपॉन सी वन क्या आएगा, one upon three plus one upon three, two by three, तो सी वन आएगा three by two microfarad. Similarly C two भी हो जाएगा one upon C two, one upon three, one upon three, two by three, तो सी टू आपका आएगा थ्री बाई टू माइक्रोफैरेड। जब यहां पर हम रखेंगे इनकी value three by two, three by two microfarad की, तो फाइनल सी क्या हो जाएगा, C one plus C two, three by two plus three by two, ये आपका हो जाएगा सिक्स बाई टू कट के थ्री आ गया, थ्री माइक्रोफैरेड, ये आपका आंसर हो गया। मतलब ऐसे क्वेश्चंस में अगर four are the same capacitor तो आंसर हमेशा एक साइड के इक्वल आता है, चाहे आप जो वैल्यू रखें, यही कॉन्सेप्ट है। तो ऐसे सवालों में जिसमें आपका पैरेललोग्राम बन रहा हो उसको ऐसे सॉल्व कर लेंगे। अक्सर ये छुपा रहता है, ये हमेशा जब भी एग्जाम में आएगा तो यही क्वेश्चन ऐसे आता है इस प्रकार से, ये छुपा रहता है।
ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ए बी है और ये आपके 3 माइक्रोफैरेड, 3 माइक्रोफैरेड, 3 माइक्रोफैरेड, 3 माइक्रोफैरेड और ये आपका है 5 माइक्रोफैरेड। इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस बी को यहाँ पे ले लेते हैं, इस ए को यहाँ पे लेके खींचते हैं, तो खींचने के बाद ये फिगर जस्ट लाइक ये बन जाती है। ये दो साइड आपकी ये हैं, ये दो साइड ये हैं और डायगोनल ये है। Applied Wheatstone bridge formula, P upon Q, R upon S, balance position, diagonal can be neglected, two series, then two parallel, one answer. Okay, all the best, noted. Very most important numerical is that.